उत्तराखंड में बिजली महोत्सव मनाया जा रहा है। इसी कड़ी में मसूरी के क्यारकुली भट्टा गांव में एक राष्ट्र एक ग्रिड एक फ्रिक्वेंसी के तहत कार्यक्रम का आयोजन किया गया। भारत की आज़ादी के अमृत महोत्सव की श्रृंखला में THDC और विद्युत विभाग देहरादून के संयुक्त तत्वाधान में विद्युत मंत्रालय ने मसूरी के क्यारकुली भट्टा गांव में बिजली महोत्सव का आयोजन किया है। समारोह में विद्युत विभाग के द्वारा LED screen लगाकर प्रोजेक्टर के माध्यम से विभाग की योजनाओं और गतिविधियों पर आधारित विभिन्न शॉर्ट फिल्में दिखाईं और उत्सव का थीम उज्जवल भारत उज्जवल भविष्य पर आधारित विद्यार्थियों के द्वारा नुक्कड़ नाटक का भी आयोजन किया गया। इस समारोह में मुख्य अतिथि सहित अन्य गणमान्य अतिथियों ने फूलों का गुलदस्ता भेंट कर स्वागत अभिनंदन किया गया।
हमारी ग्राम पंचायत में आज़ादी का 75वां अमृत महोत्सव के दौरान बिजली उत्सव मनाया जा रहा है, जिसमें कि जो आम व्यक्ति के राइट्स हैं बिजली के लिए, उसके बारे में बताएंगे और उसके बारे में इन्होंने एक नाटक भी तैयार किया है और उसके द्वारा जानकारी दी जाएगी।
भारत सरकार की बहुत ही महत्वाकांक्षी परियोजनाओं का निस्तारण और निवारण आज उत्तराखंड में बहुत ही सही सहजतापूर्वक किया जाता है। आपको बताने में मुझे गर्व की अनुभूति हो रही है कि पिछले 7-8 सालों में भारत की बिजली व्यवस्था में आमूलचूक परिवर्तन हुआ है। चाहे वो घर घर बिजली पहुंचाने के माध्यम की योजना के बारे में हो, जिसका सौभाग्य हम कहते हैं, चाहे ग्रामीण विद्युतीकरण, सुदूर गांवों तक बिजली पहुंचाने का कार्य हो। इसके अलावा तमाम ऐसे कार्य किए जा रहे हैं जहां पर उपभोक्ताओं को किसी भी परेशानी का सामना बिल्कुल न करना पड़े। इस चीज़ को सुनिश्चित करने के लिए आज़ादी के 75वें वर्ष में, जिसे अमृत महोत्सव का भी नाम दिया गया है, हम बिजली महोत्सव बिजली महोत्सव का यहाँ पर <clears throat> कार्यक्रम कर रहे हैं। हमारी जन जन से अपील है, गांव वासियों से अपील है कि हम अपने देश का निर्माण भविष्य तभी सुधार सकते हैं और अच्छा कर सकते हैं जब सबकी सहभागिता सुनिश्चित हो। इस उपलक्ष्य में हमने गांव के सभी घरों में संपर्क किया। ग्राम प्रधान श्रीमती कौशल्या रावत जी का बहुत बड़ा सहयोग हमें मिला। इसके अलावा ग्राम के जितने महिलाएं, बच्चे, पुरुष इस कार्यक्रम को लेकर बहुत उत्साहित हैं। इसके माध्यम से उनको जानने का मौका मिलेगा कि उनके कौन कौन से ऐसे अधिकार हैं जिनसे अभी तक वो वंचित तो नहीं रहे, लेकिन न जानने के कारण कुछ परेशानियों का सामना शायद करना पड़ा हो। इस कार्यक्रम का उद्देश्य ये है कि जन जन की भागीदारी हम सुनिश्चित कर सकें।